Dear students, Fulera mechanical group में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम ORTHOGRAPHIC PROJECTION का अगला क्वेश्चन करेंगे। तो क्वेश्चन है draw the ORTHOGRAPHIC PROJECTION in third angle, यानी हमको थर्ड एंगल में फिगर बनाना है इसका। तो यहाँ पे ये हमारा इसका आइसोमेट्रिक व्यू दिया हुआ है, इस तरफ से हमारा फ्रंट है, ये हमारा साइड और इस तरफ से प्लान। तो हम फ्रंट से जब इस ऑब्जेक्ट को अगर हम देखते हैं तो आप इसकी शेप समझने की कोशिश कीजिए, इसको दिमाग में इमेजिन कीजिए कि ये एक्चुअल में कैसा दिखेगा। अगर ये सामने हमारे खड़ा है ऑब्जेक्ट, सामने अगर रखा हुआ है तो कैसा दिखेगा। तो अगर आप इसको वैसे सामने से देखेंगे तो आप इस तरफ से देखिए, यहाँ से जो कटिंग पोजिशन है ना, ये देखिए कटिंग कुछ वी की शेप में बनेगी ये। इसी तरह से यहाँ से भी कुछ वी में बनेगा। अभी हम वो फ्रंट व्यू में देख लेंगे कैसे बनेगा। तो फिलहाल ये हमारा थर्ड एंगल का है क्वेश्चन। थर्ड एंगल के लिए हमने यहाँ पे ये हमारा एक्स वाई रेफरेंस लाइन हो गई, ये एक्स डैश वाई डैश, इससे हमने वन सेंटीमीटर ऊपर और नीचे की तरफ गैप और इस तरफ से वन सेंटीमीटर राइट और वन सेंटीमीटर लेफ्ट में गैप ले लिया। हमारा थर्ड एंगल में क्वेश्चन है और हमारा एलिवेशन देखिए, हमारा यानी फ्रंट व्यू, फ्रंट व्यू हमारा राइट हैंड में दिया हुआ है ना, राइट हैंड में हमारा। तो थर्ड एंगल में क्या होता है, अगर हमारा राइट साइड में होता है फ्रंट तो हमारा फिगर भी कहाँ बनता है, राइट साइड में बनता है, और किस तरफ, नीचे की तरफ। तो यहाँ पे हमारा फ्रंट बनेगा। फ्रंट के ऊपर हमेशा क्या बनता है, टॉप, और फ्रंट के साइड में हमेशा क्या बनता है, साइड व्यू। अगर आपको फर्स्ट और थर्ड एंगल का डिफरेंस नहीं पता है तो आप हमारा वीडियो देख सकते हैं, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो अब आप देखिए इसकी जो टोटल लेंथ है ये कितना है, सिक्सटी एम एम, ब्रेड्थ कितनी है फोर्टी फाइव, और टोटल हाइट कितनी है इसकी, थर्टी है ना टोटल हाइट। तो जब हम इसको फ्रंट साइड से देखेंगे, फ्रंट साइड से हम देखेंगे तो हमको क्या दिखेगी, इसकी लेंथ दिखेगी और इसकी हाइट दिखेगी। फ्रंट साइड से देखने पे सिर्फ हमको इसकी लेंथ और इसकी हाइट दिखेगी। तो हम इसकी लेंथ और हाइट पहले ड्रॉ कर लेते हैं। तो इस तरफ हमारा फ्रंट होगा, इसकी हाइट हमारी कितनी है, थर्टी एम एम, ये थर्टी हो गया, और ये हमारा सिक्सटी एम एम इसका टोटल लेंथ हो गया। इस तरफ से भी ये हमारा थर्टी हो गया, और ये जो हमारा बॉक्स बचा ये भी हमारा सिक्सटी हो गया। तो इस तरह से हमने साइड की लाइंस में यहाँ पे मिटा देता हूँ।
इस तरह से ये हमने, ये जो हमारी थी लेंथ हो गई यानी सिक्सटी एम एम, ये हमारी हाइट हो गई थर्टी एम एम, क्योंकि जब हम फ्रंट से देखेंगे तो हमको क्या, ये जो इसकी लेंथ है ये यहाँ पे बेस हो जाएगा ये, और इसकी हाइट है ये इतनी हो गई। इसके बाद देखिए जब हम फ्रंट से देखेंगे, फ्रंट से देखने पे देखिए यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है कितना है, टेन एम एम ना, तो यहाँ से यहाँ टेन एम एम पे हमको एक ये बॉक्स और एक ये बॉक्स दिखेगा। तो हाइट कितनी, टेन एम एम, और यहाँ से कितना है बीस एम एम, और यहाँ से भी कितना है बीस एम एम। तो यहाँ से कितना है बीस एम एम, और यहाँ से भी कितना है बीस एम एम, और इसकी हाइट कितनी है, हाइट है इसकी वन सेंटीमीटर, ये हाइट हो गई इसकी। अब देखिए मैंने ये इतना हिस्सा कर लिया ना, कितना था मेरा बीस पे था ना, ट्वेंटी पे कुछ ये ऐसा हो गया, यहाँ पे भी ट्वेंटी पे कुछ ऐसा हो गया। तो देखिए जब हम इसको इस तरफ से देखेंगे, सामने से देखेंगे, तो ये बॉक्स दिखेगा, एक ये बॉक्स दिखेगा, और ये जो बीच का बॉक्स है ना ट्वेंटी एम एम, यानी ये वाला जो ट्वेंटी अभी, लेकिन आप देखिए जो ये बीच का हिस्सा है ना बीस वाला, ये एक वी शेप बन रहा है यहाँ पे, एक ये वी शेप के फॉर्म में इसको कट किया है ना, यहाँ से यहाँ वी शेप है। तो क्या है कि इस जगह पे, मतलब इसका जो सेंटर होगा ना, वहाँ पे हमको एक स्ट्रेट लाइन दिखेगी जब हम सामने से देखेंगे, यानी एक बॉक्स ये, एक बॉक्स ये, और जो वी शेप वाला है ना, तो यहाँ पे जो वी शेप की जो यहाँ पे लाइन होगी वो इसको दो पार्ट में डिवाइड करेगी, यानी ये कुछ सामने से इस तरह का दिखेगा कुछ ये इस तरह, इसके अंदर यहाँ पे वी शेप है, तो वी शेप का जो यहाँ पे बीच में लाइन होगा वो ये रहा। अब हम इसका ऊपर वाला पोर्शन देखते हैं। तो ऊपर में देखिए ये हमारा सिक्सटी था, तो यहाँ से यहाँ तक भी हमारा सिक्सटी होगा। और ये जो हमको फिगर दिया है सिमेट्रिक फिगर है। सिमेट्रिक फिगर यानी मैं इसको अगर बीच में से काटता हूँ तो दोनों तरफ बराबर होगा ये, यानी कि यहाँ से यहाँ तक मेरा सिक्सटी है, तो यहाँ कहीं इसका सिक्सटी हो गया, तो थर्टी इसका थर्टी एम एम क्या होगा, इसका सेंटर होगा, यानी यहाँ से यहाँ तक का थर्टी, यहाँ से यहाँ तक का थर्टी, जैसे यहाँ से यहाँ तक का थर्टी, यहाँ से यहाँ तक का थर्टी है ना, तो मेरा कहीं यहाँ से यहाँ थर्टी एम एम पे मेरा कहीं यहाँ पे ये वी शेप फॉर्म होगा, यानी ऊपर से अगर मैं इसको, मेरा टोटल सिक्सटी था, ये मेरा यहाँ पे थर्टी एम एम आ गया, यानी ये मेरा सेंटर है। और आप यहाँ से देखिए, यहाँ से कितना है मेरा, यहाँ से यहाँ टोटल हाइट मेरी कितनी है, ट्वेंटी है। ट्वेंटी कैसे हुई, टोटल हाइट मेरी थर्टी दे रखी है और ये दस एम एम का मेरा ब्लॉक हो गया, तो थर्टी में से मेरा टेन गया तो यहाँ से यहाँ तक हाइट कितनी हुई, ट्वेंटी हुई, ट्वेंटी हुई। और देखिए ये ट्वेंटी हाइट से दस सेंटीमीटर की हाइट पे ऊपर उठा हुआ है, यानी सेंटर में ये ट्वेंटी एम एम हो गया, यहाँ से दस सेंटीमीटर की हाइट पे, यानी कि इस तरफ पे। तो ये जो पॉइंट है, ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट मेरा ये पॉइंट आया, ये आ गया ना, ये पॉइंट आया। अब इस पॉइंट से क्या ऊपर की तरफ को देखिए, ऊपर की तरफ को लाइन जा रही है, यानी यहाँ से ऊपर की तरफ को जाएगी, इस तरफ को कहीं वी शेप बनाते हुए। ये भी यहाँ पे देखिए वी शेप का कट है ना, तो ऊपर की तरफ यहाँ से भी जाएगी और यहाँ से भी जाएगी। और ऊपर वाली लाइन से कहाँ पे मिलेगी, फिफ्टीन एम एम पे, यहाँ से फिफ्टीन एम एम, यहाँ से फिफ्टीन एम एम, मतलब यहाँ से फिफ्टीन एम एम हो गया और इस तरफ से भी फिफ्टीन एम एम हो गया। तो ये लाइन कुछ ऐसे और ये ऐसे, और ये जो बीच का हिस्सा है ये कुछ ऐसे आएगा। तो देखिए यहाँ पे वी शेप में जो कट हुआ है, जब मैं सा-, इसको सामने से देखूँगा तो यहाँ पे वी शेप का जो है ये ऐसा शेप बनेगा ना वी शेप का, तो ये आ गया मेरा। हमने पता कैसे किया कि वी शेप कहाँ पे है, फिगर हमारा सिमेट्रिक था, ऊपर हमें सिक्सटी दिया था, यानी कि मेरा थर्टी एम एम पे मेरा सेंटर आता और हमको दिया था यहाँ से टेन एम एम हाइट पे है, तो यहाँ से टेन एम एम और सेंटर पे, तो ये मेरा पॉइंट आ गया। यहाँ से मैंने, यहाँ से हमें दिया हुआ था फिफ्टीन, यहाँ से फिफ्टीन, तो ये हमने आपस में इसको जोड़ दिया। उसके बाद देखिए, उसके बाद ये जो दो हमारे हिस्से हम ये देख लेते हैं। तो देखिए सेंटर से ट्वेंटी एम एम की डिस्टेंस पे, यानी सेंटर मतलब ये, ये जो लाइन है, ये पॉइंट जो है हमारा, यानी ये वाला पॉइंट, यहाँ से टेन एम एम इस तरफ, ये सॉरी ट्वेंटी एम एम इस तरफ, ट्वेंटी एम एम इस तरफ, तो यहाँ से यहाँ ट्वेंटी एम एम, यहाँ से यहाँ ट्वेंटी एम एम। देखिए ये जो मेरा पॉइंट है ये यही लाइन का है ना, ये पॉइंट जो है ये इसी लाइन पे है मेरा, तो यहाँ से ट्वेंटी कुछ ये आया। देखिए ये जो दो हिस्से हैं, ये और ये, ये मेरा क्या बन गया जो टेपर वाला हिस्सा। जब मैं टेपर को सामने से देखूँगा तो क्या होगा, मेरे को बॉक्स जैसा दिखेगा ना रेक्टेंगल की तरह, तो वही मेरा यहाँ पे मेरे को रेक्टेंगल की तरह दिख रहा है। तो देखिए हमने यहाँ पे वी शेप बना लिया, वी हमने बना लिया, इस तरफ का जो वी था वो हमारा ऐसे दिखेगा, वो हमने दिखा दिया। अब देखिए इसमें अभी हमारी एक चीज़ और बची, वो है ये हिस्सा। देखिए ये हिस्सा यहाँ पे कट हो रखा है ना, इतना हिस्सा, और ये कट क्या है, पूरी लेंथ पे कट है, मतलब ये अंदर की तरफ से यहाँ से यहाँ तक ये पूरी लेंथ पे कट है इतना हिस्सा। तो हम इसको सामने से देखेंगे ये हमको नहीं दिखेगा, और जो लाइन हमको नहीं दिखती वो हमारी हिडन लाइन बन जाती है। तो कितनी हाइट पे देखिए, यहाँ से यहाँ का हाइट फाइव एम एम है, तो हम इसको शो करेंगे तो यहाँ से मतलब इस जगह से पाँच एम एम पे हमको इस तरफ पे हिडन लाइन बनानी है, यानी यहाँ से पाँच एम एम और वो पूरे लेंथ पे जाएगी। तो बना लेते हैं हम, पाँच एम एम पे हमने बना लिया और ये हमारी ये हमारी हिडन लाइन हो गई। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा फ्रंट व्यू हो गया, इसमें हमने वी शेप हो गया, ये हमारा वी आ गया, यहाँ पे ये आ गया, ये टोटल हमारा हो गया। और जो ये वाली लाइन है यहाँ से यहाँ तक की, ये हमारा कुछ नहीं, मेजरमेंट करने के लिए हमने, मतलब ये यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस बता रहा है, ये कोई लाइन नहीं है, ये सिर्फ मेजरमेंट करने के लिए है। तो इसको लाइन मत समझने, सिर्फ मेजरमेंट के लिए है। यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस नापने के लिए बीस है। तो ये हमारी नहीं बनेगी यहाँ पे। तो ये हमारा फ्रंट व्यू हो गया। इसके बाद हम इसका साइड व्यू देख लेते हैं। तो जब हम इसको साइड से देखेंगे तो साइड से हमारा बेस कितना हो जाएगा, फोर्टी फाइव, हाइट कितनी हो जाएगी थर्टी। तो बेस हो गया हमारा फोर्टी फाइव और हाइट हो गई थर्टी। तो हम पहले ये ड्रॉ कर लेते हैं। हाइट है हमारी कितनी, थर्टी हो गई हाइट, और हमारा बेस कितना है फोर्टी फाइव। ये हमने यहाँ पे बॉक्स बना लिया। साइड की लाइंस पे मिटा देता हूँ। तो देखिए जब हम इसको इस तरफ से देखेंगे तो पहले ये हमको हाइट दिखेगी थर्टी, मतलब यहाँ से यहाँ तक ये थर्टी हो गई। यहाँ से यहाँ तक ये फोर्टी फाइव का बेस दिखेगा, मतलब यहाँ से यहाँ तक दिखेगा। उसके बाद देखिए, उसके बाद यहाँ से यहाँ तक की हमको हाइट दिखेगी दस एम एम, तो यहाँ से यहाँ तक हमको दस एम एम दिखेगा, यानी यहाँ से दस एम एम हमको दिखेगा। देखिए उसके बाद दस एम एम से क्या होगा, हमको ऊपर की तरफ टैपर दिखेगा, ठीक। अब यहाँ से यहाँ तीस था, अब तीस से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, बीस, मतलब यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कुछ बीस है।
ये बीस आ गया हमारा। अब देखिए यहाँ से यहाँ बीस और ये बीस के बाद क्या टेपर हुई लाइन कहाँ जा रही है, ये वाले पॉइंट पे ना, मतलब ये बीस वाली लाइन ये टेपर यहाँ पे जाके जुड़ रहा है। ये हो गया। बाकी की एक्स्ट्रा लाइन मैं इस तरफ की मिटा देता हूँ। तो देखिए साइड से हम जब देखेंगे हमको ये हिस्सा दिखेगा, ये, ये और एक ही टेपर जैसा दिखेगा ना। हम यहाँ पे वो हमने लगभग बना लिया। अब देखिए इस तरफ में क्या होगा, ये हमारा पोर्शन कट है तो यहाँ पे हमको क्या दिखेगा, खाली हिस्सा दिखेगा कट हुआ। तो हम ये ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये देखिए इस पॉइंट से थर्टी एम एम की दूरी पे है और हाइट है पाँच, ठीक है। यहाँ से यहाँ थर्टी की थर्टी एम एम की दूरी पे है, मतलब मैं कह सकता हूँ कि यहाँ से थर्टी एम एम की दूरी पे है। तो यहाँ से थर्टी एम एम मेरा इस तरफ आया, ठीक है। अब देखिए ये मेरा फिफ्टीन था, ये मेरा थर्टी था, ये मेरा फिफ्टीन हो गया, मतलब ये भी मेरा फिफ्टीन हो गया, इतना मेरा फिफ्टीन हो गया ना, फोर्टी फाइव था, फिफ्टीन फिफ्टीन फिफ्टीन, तो ये भी मेरा फिफ्टीन होगा, तो मेरा फिफ्टीन हो गया। अब इसकी हाइट कितनी है, हाइट हमको इसकी फाइव एम एम दे रखी है, यानी यहाँ से यहाँ तक की हाइट फाइव एम एम, तो इसको फाइव, फाइव एम एम की हाइट पे हम उठा देंगे। और ये हिस्सा है कि हमारा कट पोर्शन है ना, तो देखिए कुछ ऐसा हो जाएगा, यानी ये हिस्सा जो कट है वो यहाँ पे कुछ ये दिखेगा इस तरह से। इसके बाद देखिए अब यहाँ पे जो इतना जो वी वाला हिस्सा है ना, इस तरफ जो वी बन रहा है और इस तरफ जो वी बन रहा है, ये वी और ये वी, जब हम इसको साइड से देखेंगे तो हमको ये हिस्सा जो है, ये जो हिस्सा है ये हमारा हिडन हो जाएगा, और ये जो हिस्सा है ये भी हमारा हिडन हो जाएगा, क्योंकि इस तरफ से देखने पे हमको ये और ये, ये दो हिस्से नहीं दिखेंगे ना। तो देखिए हमको अब ये हिस्सा हिडन लाइन में मार्क करना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, बीस हो गया, मतलब यहाँ से यहाँ तक ये बीस हो गया। उसके बाद देखिए अब इसकी हाइट देख लेते हैं ना, यहाँ से यहाँ तक की हाइट देखिए टेन है, यहाँ से यहाँ तक की हाइट भी टेन है, तो टेन प्लस ये टेन कितना हो गया, ट्वेंटी हो गया। और टोटल हाइट कितनी है, थर्टी है ना, तो ऊपर से दस सेंटीमीटर, मतलब ये हुआ कुछ ये, मतलब ये ऊपर से दस सेंटीमीटर।
इस तरफ से भी ये दस सेंटीमीटर, और ये कुछ ऐसा हो जाएगा। ये हिडन लाइन हमारी कौन सी है, ये जो वी है ना, ये वी इस तरफ से हम देखेंगे हमको दिखेगा नहीं, तो इस तरफ से क्या है डब्बा जैसा दिखेगा, जिसमें ये कितना है बीस हो गया, यहाँ से यहाँ तक जो हमें बीस दे रखा है ना, यहाँ से यहाँ तक बीस, ये बीस हो गया। अब जब हम इसको देखेंगे इस तरफ से तो यहाँ से हमको कुछ ऐसा ये डब्बा जैसा दिखेगा। और इसकी हाइट हमने कैसे निकाली, तो हमको टोटल हाइट दी थी तीस, टोटल थर्टी दी थी हाइट, थर्टी में से ये टेन माइनस हो गया और यहाँ से यहाँ ये टेन माइनस हो गया, तो कितनी बची टेन, कहाँ से ऊपर से, तो ऊपर से टेन एम एम, तो यहाँ से हमारा ये पॉइंट आ गया और हमने ये बना लिया। इसके बाद देखिए, इसके बाद ये जो हिस्सा है ना, ये भी, भी हमको हिडन में दिखेगा। अब इसके लिए देखिए ये कितना दे रखा है हमको, हाइट टेन दे रखी है और यहाँ से यहाँ तक की ये इसकी टेन दे रखी है, तो हाइट टेन हो गया और यहाँ से यहाँ तक की टेन हो गया, यानी टेन बाय टेन हो गया, यानी यहाँ से टेन और यहाँ से भी टेन। इस तरह यहाँ पे कुछ ही हमको हिडन लाइन यहाँ पे दिखेगी, इस पोर्शन की जो कट पोर्शन है ना। तो ये हमारा साइड व्यू हो गया। अब हम टॉप व्यू देख लेते हैं। टॉप व्यू जब हम इसको ऊपर से देखेंगे, यानी ये हमारा फ्रंट था, फ्रंट के ऊपर से अब इसको टॉप से देखेंगे तो ये सिक्सटी एम एम है, ये हमारा क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा, और हाइट कितनी आएगी, फोर्टी फाइव टोटल। तो सबसे पहले मैं यहाँ सिक्सटी एम एम बेस बना लेता हूँ इसका। सिक्सटी एम एम का बेस हो गया मेरा। हाइट कितनी आएगी मेरी, फोर्टी फाइव आएगी, फोर्टी फाइव आ गई। यहाँ से ही फोर्टी फाइव बना लेता हूँ। इसके बाद देखिए ऊपर से देखेंगे ना, जब हम ऊपर से देखेंगे, ऊपर से देखने पे देखो यहाँ पे हमको वी शेप दिखेगा, यहाँ पे कहाँ पे, इस तरफ में कहीं वी शेप दिखेगा, कौन से हिस्से का, ये वाले हिस्से का ना, ऊपर से हम देखेंगे ये हमको वी शेप में कटा हुआ दिखेगा। तो देखिए यहाँ से यहाँ बीस, बीस एम एम और इस तरफ से भी बीस एम एम, मतलब यहाँ से बीस हो गया, इस तरफ से भी बीस हो गया, और कितने पे, दस एम एम के डिस्टेंस पे ना, यहाँ से यहाँ दस एम एम हो गया, मतलब ये कुछ दस एम एम के आसपास होगा। और इसका सेंटर कितना हो गया, वन, और ठीक इसके ऊपर एक सेंटीमीटर, यानी कुछ इस जगह पे।
इस तरह से मेरे को कुछ वी दिखेगा, ये मेरा जो कटा हुआ पोर्शन है ना वी का। देखिए ऊपर से देखने पे ये वी जो मेरे को है वो कुछ ऐसा दिखेगा। ठीक है, इसके बाद अब देखते हैं, इसके बाद हमको ये ऊपर के एक और ये दो, ये दो बॉक्स हम बना लेते हैं। तो ये कितने हैं, यहाँ से यहाँ बीस और यहाँ से यहाँ पंद्रह, दोनों साइड है। तो यहाँ से यहाँ पंद्रह, इस तरफ पे भी बॉक्स है हमारे, पंद्रह हो गया, और यहाँ से कितना है, बीस है। यहाँ से हमने इनको आपस में जोड़ लिया। तो ऊपर से देखने पे हमको जो दो बॉक्स दिखेंगे ये हमने बना लिए। इसके बाद देखिए, इसके बाद ये बीस का बीच का ये थर्टी एम एम था हमारा, ये हमको ऊपर से क्या दिखेगा, एक ये बॉक्स दिखेगा, एक ये बॉक्स यानी ये वाला हिस्सा और एक ये वाला हिस्सा इसका, ये दो हिस्से दिखेंगे ना। तो इसका सेंटर कितना होगा, टोटल तीस है, तो कितना पंद्रह एम एम इस तरफ, पंद्रह एम एम इस तरफ से, ये हमारा टोटल तीस था। तीस पे क्या हो गया, हमने पंद्रह एम एम का पॉइंट कट कर लिया, पंद्रह एम एम का हमने पॉइंट कट कर लिया। और यहाँ से ये कुछ ऐसा, जब हम इसको ऊपर से देखेंगे तो एक बॉक्स ये, एक बॉक्स ये, एक बॉक्स ये और एक ये बॉक्स, मतलब एक दो तीन चार बॉक्स दिखेंगे ना। यहाँ पे हमारा इन दोनों के बीच में कहीं वी शेप बन रहा है, यहाँ से इन दोनों के बीच में हमारा वी शेप बन रहा है ना। तो ऊपर से हम देखेंगे हमको क्या दो बॉक्स जैसे दिखेंगे बस ये। इसके बाद देखते हैं अब आगे, ये दो हमारे ये टेपर हिस्से थे, ये भी हमको ऊपर से दिखेंगे बॉक्स की तरह। तो टेपर हिस्से हमको कहाँ, ये सेंटर है, यहाँ से बीस एम एम की दूरी पे, इस तरफ भी बीस, इस तरफ भी बीस, यानी जो सेंटर है इससे बीस एम एम की दूरी पे हमको दिखेंगे। इस तरफ ये बीस हो गया और इस तरफ भी ये बीस हो गया।
ये और ये दो हिस्से हमारे क्या हो गए, टेपर वाले हिस्से हमको ऊपर से रेक्टेंगल की तरह दिखेंगे ना, तो वो हमने ड्रॉ कर लिए। अब देखिए ऊपर से जब हम देखेंगे तो इतना जो कट पोर्शन था ना नीचे का, ये हमारा हिडन हो जाएगा ना, ये हिस्सा ऊपर से हमको ये कट पोर्शन नहीं दिखेगा, तो हमारा हिडन लाइन में आ जाएगा। तो हिडन लाइन में देखिए इस तरफ से यानी ऊपर की तरफ से कितना आएगा, पंद्रह एम एम की डिस्टेंस पे है, मतलब यहाँ से पंद्रह एम एम की डिस्टेंस पे है ये वाला पॉइंट, और यहाँ से यहाँ तक ये टोटल पंद्रह एम एम है। मतलब यहाँ से देखिए, यहाँ से ऊपर से पंद्रह एम एम के डिस्टेंस पे हो गया है। तो ऊपर से पंद्रह एम एम के डिस्टेंस पे हमने एक हिडन लाइन बना ली, और ये टोटल कितना है, पंद्रह एम एम है ना, यहाँ से यहाँ तक भी पंद्रह है, तो यहाँ से पंद्रह एम एम और हम ले लेते हैं यहाँ से यहाँ तक, जोड़ देते हैं इसको हिडन लाइन से, क्योंकि ऊपर से हमको दिखेगा नहीं, हिडन हो जाएगा ना। तो देखिए ये हमारा यहाँ से यहाँ तक का पंद्रह आ गया ना डिस्टेंस, यहाँ से यहाँ तक हमारा पंद्रह है, यानी ये जो इतना हिस्सा है ऊपर से हमको दिखेगा नहीं, तो हमने ये बना लिया हिडन लाइन की हेल्प से। बाकी की एक्स्ट्रा लाइन में मिटा देता हूँ। तो इस तरह से हमने इसका टॉप व्यू बना लिया। अब हम इसको, इसकी जो डायमेंशन है अब हम वो लिख देते हैं। तो सबसे पहले इसकी डायमेंशन लिख लेते हैं। देखिए फिगर बनाना बड़ा आसान है, बस आपको दिमाग में इसकी इमेज, एक जो इमेज होती है ना, कैसा दिखता है ऑब्जेक्ट, वो आपको इसकी बनानी पड़ेगी कि ये सामने अगर रखा है तो कैसा दिखेगा। अगर एक बार आप वो उसकी कल्पना कर लें कैसा दिखेगा तो आप आराम से बना सकते हैं। तो यहाँ से यहाँ तक कितना था मेरा, टोटल सिक्सटी एम एम था। एक मिनट, उससे पहले मैं ठीक देखिए यहाँ से यहाँ तक का मेरा जो डिस्टेंस था और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस था, सारी मैं दिखा देता हूँ ना, तो मेरे को इसका, इसका इन सब का डिस्टेंस भी इंडिविजुअली पता चल जाएगा। तो यहाँ से यहाँ कितना था, ट्वेंटी, यहाँ से यहाँ ट्वेंटी और यहाँ से यहाँ ट्वेंटी, और इसकी हाइट कितनी थी, हाइट इसकी टोटल हमको कितनी दी थी, थर्टी दी थी।
टोटल इसकी हाइट हो गई थर्टी। इसके बाद देखिए, इसके बाद हम यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस मार्क कर लेते हैं, यानी यहाँ से यहाँ तक का। तो देखिए सेंटर से यानी इस पॉइंट से ट्वेंटी एम एम, यानी यहाँ से यहाँ ये ट्वेंटी हो गया, तो यहाँ से हमारा टेन हो गया है। यहाँ से हमारा कितना है, ट्वेंटी दे रखा है, यहाँ से यहाँ टेन हो गया, ये भी हमारा टेन है। ये हमारा टेन हो गया। इसके बाद देखिए, इसके बाद ये जो कट पोर्शन है, ये जो कट वाला हिस्सा है, मतलब ये वाला जो हिडन वाला था ना हमारा, ये हिडन लाइन का, ये कितना है, पाँच एम एम के डिस्टेंस पे है ना, पाँच हो गया। इसके बाद देखिए इतनी जो हाइट है, ये हाइट भी हम दिखा देते हैं, ये हाइट हमारी कितनी है, टेन है, ये हमारी हाइट टेन हो गई। यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस था वो हमारा कितना था, टेन था, तो हम वो भी दिखा देते हैं, ये हमारा टेन हो गया। इसके बाद इस तरफ में आ जाते हैं हम साइड व्यू में। साइड व्यू में देखिए यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस था साइड व्यू में, यानी यहाँ से यहाँ तक का ट्वेंटी दिया था हमको, ट्वेंटी हो गया हमारा। इसका कर लेते हैं, देखिए टोटल यहाँ से यहाँ तक हमारा कितना था, फोर्टी फाइव था ना, फोर्टी फाइव में कितना, ये फिफ्टीन, ये फिफ्टीन, ये फोर्टी फाइव हो गया टोटल, मतलब यहाँ से यहाँ टोटल, यहाँ से यहाँ तो फिफ्टीन है, ये टोटल फोर्टी फाइव हो गया। ये भी हम इसमें शो कर ले, शो करा देते हैं।
इसको थोड़ा सा नीचे बना देता हूँ। यहाँ से यहाँ तक का हमको कितना दिया था? फिफ्टीन दिया था। यहाँ से यहाँ तक फिफ्टीन दिया था। यहाँ से यहाँ तक फोर्टी फाइव हो गया। फोर्टी फाइव दिया था ना हमको। इसके बाद देखिए, ये डिस्टेंस यहाँ पे इतना निकालने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि हमने ऑलरेडी यहाँ से यहाँ तक ये टेन दिखा दिया, तो यहाँ से यहाँ तक ये टेन ही है। और यहाँ से यहाँ जो फाइव है वो हमने यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ से यहाँ फाइव का दिखा दिया है, तो ये लाइन जब यहाँ जाती है तो यहाँ से यहाँ फाइव हो जाता है। इसके बाद हम टॉप व्यू पे आ जाते हैं। टॉप व्यू पे देखिए, सबसे पहले हम ये ऊपर का दिखा देते हैं। तो ऊपर में देखिए, ये जो था यहाँ से यहाँ तक का हमारा था और यहाँ से यहाँ तक का। तो देखिए यहाँ से यहाँ तक हमारा कितना था, यहाँ से यहाँ तक हमारा थर्टी था, यहाँ से यहाँ तक कितना था, फिफ्टीन था। इसके बाद देखिए यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस हम दिखा देते हैं, इस जगह से ये वाली हिडन का मतलब इस जगह से यहाँ तक का थर्टी दिया ना हमको, ये हमारा थर्टी हो गया। इसके बाद देखिए, इसके बाद यहाँ से यहाँ तक की जो हाइट है हमारी, यहाँ से यहाँ तक की हाइट वो हमारी देखिए, वो हमारी कितनी है, यहाँ से यहाँ तक की हाइट हमारी कितनी है, टेन एम एम है। यहाँ से यहाँ तक की हाइट हमारी टेन हो गई। इसके अलावा देखिए बाकी हमारे जितने डायमेंशन है, यहाँ से यहाँ तक का ये हमने ऑलरेडी टेन लिखा है, यहाँ से यहाँ तक भी टेन है, और ये टोटल बेस जो है हमने ऑलरेडी यहाँ पे सिक्सटी दिखा दिया है, तो टोटल यहाँ पे लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह से हमने इस फिगर का हमने थर्ड एंगल में ORTHOGRAPHIC PROJECTION बना लिया। उम्मीद है कि आपको ये वाला समझ में आया होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।